नमस्कार बच्चों, मेहता डिजिटल क्लास में आपका स्वागत है। हम संस्कृत की पाठ्य पुस्तक पढ़ रहे थे और हमने उसमें दो अध्यायों का अध्ययन कर लिया था। आज हम तीसरा और क्रमशः पांचवा जो अध्याय है आपका उसका अध्ययन करेंगे और पाठ का नाम है कंटकनेवह कंटकम। कंटकनेवह कंटकम का मतलब होता है कांटे से ही, कंटकनम एव कंटकम, कांटे से ही कांटा निकलता है। कंटकनेव कंटकम अर्थात कांटा जो होता है, कांटा का मतलब होता है, कंटक का मतलब कांटा। कांटा जानते हो आप, जो मतलब बारीक होता है, जब हमारे पैर में चुभ जाता है वो कांटा, तो वो जो है उसी से, कंटक से ही निकाला जाता है। यानी जब हमारे पैर के अंदर चुभ जाता है कोई आ, मतलब वो कांटा, तो उसको हम दूसरे कांटे से निकालते हैं। तो इस पाठ में इस प्रकार दिया हुआ है कि कंटक में व कंटकम, कांटे से ही कांटा निकाला जाता है। तो चलो पढ़ते हैं, हम शुरू करते हैं। आज हम ये कहानी है आपकी, ध्यानपूर्वक पढ़ना है, समझना है। मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले में प्रधानों के बीच प्रचलित एक लोक कथा है। यह पंचतंत्र की शैली में रचित है। इस कथा में यह स्पष्ट किया गया है कि संकट में चतुराई एवं प्रत्युत्पन्नम इत्तिवह से बाहर निकला जा सकता है। यानी अपनी यानी चतुराई से और जो उस समय परिस्थिति होती है उसके अनुसार कार्य करने से हम क्या होता है, हम बाहर निकल सकते हैं और हम बाहर निकल करके उस संकट से बाहर आ सकते हैं, हम अपना कार्य सिद्ध कर सकते हैं। तो ये कहाँ से है? मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले के परगनाओं के बीच एक लोक कथा है ये, और ये पंचतंत्र की शैली में लिखी गई है और पंचतंत्र की शैली में लिखी हुई है। तो इसमें एक चतुराई पूर्वक प्रति उत्पन्नम मित्वम, यानी उस समय उत्पन्न जो खतरा है उससे बाहर निकलना है ना। तो चलो शुरू करते हैं हम। आसीत कश्चित चंचलो नाम व्याधः पक्षी मृगादीनां ग्रहणे स स्वयां जीविकां निर्वाहयति स्म। एकदा स वने जालं विस्तीर्य गृहम् आगतवान्। अन्यस्मिन् दिवसे प्रातःकाले यदा चंचलः वनं गतवान् तदा स दृष्टवान् यत् तेन विस्तारिते जाले दौर्भाग्यात् एकः व्याघ्रः बद्धः आसीत्। सो अचिंतयत, सो का मतलब स अचिंतयत, व्याघ्रः माम खादिष्यति अतएव पलायनम करणीयम। अब आगे यहां से देखिए और देखिए, आसीत यानी था, कश्चित चंचलो नाम व्याध है, कश्चित यानी कभी, चंचलो नाम व्याध है, चंचल नाम व्याध है, चंचल नाम का व्याध यानी शिकारी। व्याध का मतलब क्या होता है? शिकारी। तो था चंचल नाम का कोई व्याध, अर्थात चंचल नाम का कोई शिकारी था। पक्षी मृगादि नाम ग्रहणेन, पक्षी पक्षियों को और मृगादि नाम यानी मृग इत्यादि को, हिरण वगैरह इत्यादि को ग्रहणेन स ग्रहण करके यानी मार करके, या ऐसे समझ सकते हो आप उसको, और पकड़ना जिसको कह सकते हैं ग्रहण करने का मतलब पकड़ना, ग्रहण करने का मतलब क्या होता है? पकड़ना, पकड़ना। स स्वीयाम जीविकाम निर्वाहयति स्म, स्वीय यानी अपनी, जीविकाम यानी जीविका को, निर्वाहयति स्म चला रहा था, निर्वाह कर रहा था, यानी वो मृग और पक्षियों को पकड़ करके अपनी जीविका चला रहा था। एकदा स वने जालम विस्तीर्यम गृहम आगतवान, एकदा यानी एक बार, स यानी वह व्याध वो शिकारी, वने जालम विस्तीर्य, वने यानी वन में, जालम यानी जाल को, विस्तीर्य यानी बिछा करके, फैला करके, गृहम यानी घर को, आगतवान यानी आ गया। एक बार क्या हुआ, उसने जंगल में उस जाल को बिछाया और घर आ गया। अन्यस्मिन दिवसे यानी आगामी दिवस यानी दूसरे दिन, प्रातः काले, प्रातः काल में, यदा चंचल है, यदा यानी जब, चंचल यानी चंचल वो शिकारी, वनम गतवान वन में गया, वनम गतवान यानी वन में गया, तदा त दृष्टव दृष्टवान, तदा यानी तब, स यानी उसने, दृष्टवान यानी देखा, तब उसने देखा, यत कि तेन विस्तारिते उसके द्वारा बिछाए हुए, तेन यानी उसके द्वारा विस्तारिते बिछाए हुए, जाले यानी जाल में, दौर्भाग्यात यानी दुर्भाग्य से, दुर्भाग्यात का मतलब क्या हो गया? दुर्भाग्य से, एक यानी एक, व्याघ्र यानी शेर मान लो या आप उसको व्याघ व्याघ्र मान लो, बाघ मान लो, बद्ध आसीत बंधा हुआ था, फंसा हुआ था। यानी जब वो दूसरे दिन जाकर के वहां पे उस जाल को देखता है तो वो क्या देखता है कि वहां पर उसके दुर्भाग्य से उसके जाल के अंदर व्याघ फंसा हुआ था, एक शेर फंसा हुआ था, बाघ फंसा हुआ था, ऐसे मान लो आप तो। स अचिंत्यत, स यानी उसने, अचिंत्य यानी विचार किया, अचिंत्यत का मतलब क्या होता है? विचार करना। तो उसने विचार किया, यहाँ पे देखो सो विसर्ग संधि है यहाँ पे, और मतलब पररूप संधि भी है, पूर्व रूप, सॉरी विसर्ग और पूर्व रूप संधि। व्याघ्र माम खादिष्यति, तो उसने विचार किया कि व्याघ्र माम खादिष्यति, व्याघ्र जो है वो भी माम यानी मुझे, खादिष्यति यानी खा जाएगा। कि उसने सोचा कि अगर मैं इसको बाहर निकालूंगा या रुकूंगा तो ये बाघ क्या करेगा, मुझको खा जाएगा।
अतएव पलायनम करणीयम, इसलिए यहाँ से पलायन कर लेना चाहिए। पलायन का मतलब होता है वापस चले जाना, लौट जाना। तो यहाँ से पलायन कर लो, यहाँ से चले जाओ, ऐसा कर लेते हैं। इस प्रकार वो अपने मन में विचार करता है। अब देखो, व्याघ्र नवेदयत भो मानवः कल्याणम भवतु ते यदि त्वं मां मोचयिष्यति मोचिष्यसि तहि अहं त्वां न हनिष्यामि। तदा स व्याघ्रः व्या तदा स व्याधः व्याघ्रं जालात् बहिः निरसारयत्। व्याघ्रः क्लान्तः आसीत्। सो अवदत् भो मानवः पिपासु अहं नद्या जलम आनीय मम पिपासां समयः। व्याघ्र जलम पीत्वा पुनः व्याधम अवदत्। अब देखिए, यहां से देखिए आप, तो उसने क्या किया, उसने विचार किया कि मेरे को यहां से पलायन कर जाना चाहिए, लौट जाना चाहिए, वापस चला जाना चाहिए। तब व्याघ्र नवेदयत, व्याघ्र यानी बाघ ने, उस बाघ ने नवेदयत या निवेदन किया। नवेदयत का मतलब होता है निवेदन करना। भो मानव, अरे मानव, अरे मानव, कल्याणम भवतु ते, कल्याण हो तुम्हारा, तुम्हारा क्या हो, कल्याण हो। यदि त्वम, यदि तुम, माम यानी मुझे, मोचिष्यसि बाहर निकाल दोगे। मोचिष्यति का मतलब क्या होता है, बाहर निकालना, ठीक है। अगर तुम मुझे बाहर निकाल दोगे, तही तब अहम त्वाम, मैं तुम्हें, अहम यानी मैं, त्वाम यानी तुमको, न हनिष्यामि नहीं मारूंगा, तुम्हारे को कोई हानि नहीं पहुंचाऊंगा। अगर तुम क्या करोगे, मुझे इससे बाहर निकाल दोगे तो मैं तुम्हारे को कोई हानि नहीं पहुंचाऊंगा। तदा स व्याध व्याघ्रम जालात बहि निरसारयत। तदा तब, स यानी वह, व्याध यानी शिकारी, वो चंचल शिकारी जो था वो व्याघ्र बाघ को जालात यानी जाल से, बही यानी बाहर, निरसारयत यानी निकालता है। तब वो जो शिकारी था ना व्याध, वो उस बाघ को उस जाल से बाहर निकालता है। व्याघ्र क्लांत आसीत, व्याघ्र यानी बाघ, क्लांत यानी प्यासा, क्लांत का मतलब थोड़ी थका हुआ, क्लांत का मतलब क्या हो गया, थका हुआ, क्योंकि बंधा हुआ था सारी रात से थक चुका था, क्लांता से थका हुआ था। सो अवदत, तो इसलिए उसने कहा, स अवदत उसने कहा, स किस कौन, वो बाघ, वो सॉरी वाघ जो था उसने कहा, भो मानव, अरे मानव, पिपासु अहम, प्यासा हूं मैं, मैं क्या हूं, प्यासा हूं। पिपासु का मतलब क्या होता है, प्यासा। पिपासु का मतलब क्या होता है, प्यासा। तो मैं क्या हूं, प्यासा हूं। नद्याम जलम आनीय मम पिपासाम समय, जद नद्याम यानी नदी से, जलम आनीय जल लेकर के, मम यानी मेरी, पिपासाम यानी प्यास को, समय शांत करो। तुम जो नदी है उससे जल लेकर के आओ और जल ला करके मेरी जो प्यास है उसको शांत करो तुम।
यानी मेरी प्यास बुझाओ। व्याघ्र जलम पीत्वा पुनः व्याधम अवदत। जो व्याग बाघ, जो बाघ था उसने जल को पी करके, जलम पीत्वा जल को पी करके पुनः व्याधम अवदत, पुनः उस बाघ व्याध से कहा, उस शिकारी से कहा, व्याध अवदत, बाद जो व्याध था उस शिकारी था उससे कहा। अब आगे देखिए, समय में पिपासा सांप्रतम बुभुक्षितो अस्मि इदानीम अहम त्वाम खादिष्यामि। चंचल उक्तवान अहम त्वत् कृते धर्मम आचरितवान त्वया मिथ्या भाणितम त्वं माम खादितुम इच्छसि। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि वो जो शिकारी था उसने जल लाया, उस वो जल लेके आया नदी से जाकर के, जल ला करके उसकी प्यास को शांत की। तो प्यास को शांत कहा तो तब उसने समय में पिपासा, तो दो व्याध था उसको कहता है समय में पिपासा, यानी जो मेरी समय का मतलब होता है बुझना, समय का मतलब क्या होता है बुझना, समय का मतलब क्या होता है बुझना, तो शांत होना, बुझना। तो मैं पिपासा मेरी प्यास, तो मेरी जो पिपासा थी वो शांत हो गई है, शांत हो गई है, बुझ गई है, शांत होना। तो सांप्रतम बुभुक्षितो अस्ति, तो अब मैं क्या हूं, विभुक्षितो अस्मि, अब मैं भूखा हूं। तो वो क्या कहता है कि अब मेरी प्यास तो बुझ गई है, शांत हो चुकी है, अब मैं क्या हूं, बुभुक्षित हूं, भूखा हूं। इदानिम अहम त्वाम खादिष्यामि, और अब अहम यानी मैं, त्वाम यानी तुमको, खादिष्यामि खाऊंगा, अब मैं तुम्हें खाऊंगा। तो उस जो व्याध था, जो शिकारी था, उसको वाद बोलता है, व्याघ बोलते, व्याघ्र बोलता है कि मेरी प्यास तो शांत हो गई है, अब मैं भूखा हूं, इसलिए मैं तुम्हारे को खाऊंगा। चंचल है उक्तवान, चंचल ने कहा, उस शिकारी ने कहा, अहम त्वत कृते धर्मम आचरितवान, अहम यानी मैं, त्वत कृते यानी तुम्हारे लिए, त्वत कृते तुम्हारे लिए, धर्मम यानी धर्म को, आचरितवान आचरण किया, मैंने धर्म का आचरण किया कि मैं तुम बंधे हुए थे, मैंने तुम्हारे को बाहर निकाला, तुम्हारी प्यास शांत की, ठीक है ना, तो मैंने तुम्हारे लिए क्या किया है, धर्म का आचरण किया है। त्वया मिथ्या भणितम, त्वया यानी तुम, मिथ्या यानी झूठ, भणितम यानी कहो, कहा, तुमने झूठ कहा कि त्वम माम खादितुम इच्छसि, कि तुम्हारे द्वारा मुझे, माम यानी मुझे, खादितुम इच्छसि खाने के इच्छित हो, यानी तुम मुझे खाओगे। इस प्रकार तुम झूठ कह रहे हुए कि तुम मुझे मुझे नहीं खाओगे, इस प्रकार क्योंकि मैंने अपने धर्म का तुम्हारे लिए आचरण किया है, तुम्हारे को बाहर निकाला है, तुम्हारे को पानी पिलाया है, इसलिए तुम मुझे नहीं खाओगे, ऐसा तुम झूठ बोल रहे हो। इस प्रकार वो चंचल नाम का शिकारी था, वह उस शेर से या उस बाघ से कहता है। अब आगे देखिए, व्याघ्र अवदत, अरे मूर्ख, सुधार्थाय किम अपि अकार्यम न भवति, सर्वः स्वार्थ समीहते। अब देखो वो व्याघ्र क्या कहता, व्याघ्र अवदत, उस बाघ ने कहा, अरे मूर्ख, अरे मूर्ख, सुधारताय किमपि अकार्यम, सुधारता यानी भूख के लिए, किम अपि कुछ भी, अकार्यम न भवति, कुछ भी अकार्य अकरणीय नहीं होता है। यानी भूख से जो जो व्यक्ति भूखा होता है, यानी भूख से जो पीड़ित होता है, उसके लिए किसी भी प्रकार का जो कार्य है वो गलत कार्य नहीं होता है, अकार्य यानी बिना करने योग्य नहीं होता है। सर्व स्वार्थ समीयते, सर्व यानी सभी, स्वार्थम यानी स्वार्थ के लिए, समीहते यानी समाहित रहते हैं। सभी व्यक्ति स्वार्थ के लिए क्या करते हैं, स्वार्थ के लिए समाहित हैं, यानी अपने स्वार्थ के लिए कुछ भी ऐसा कर सकते हैं। इस प्रकार वो कहा, उस व्याघ्र ने कहा उस चंचल से। अब आगे देखिए, चंचल है नदी जलम अपृच्छत, नदी जलम अवदत, एवमेव भवति जनाः मयि स्नानं कुर्वन्ति, वस्त्राणि प्रक्षालयन्ति, तथा च मलमूत्रादिकं विसृज्य निवर्तन्ते, वस्तुतः सर्व स्वार्थ समीहते। अब देखिए उस चंचल ने क्या किया, चंचल है नदी जलम अपृच्छत, चंचल ने नदी के जल को अपृच्छत पूछा, वो नदी का जल बह रहा था उसको पूछता है वो कि नदी की ऐसा हुआ है, इस प्रकार पूछता है। तो नदी जलम अवदत, वो नदी का जो जल है वो कहता है एवमेव भवती, ऐसा ही होता है, एवमेव भवती ऐसा ही होता है कि जना यानी लोग, मई यानी मेरे अंदर यानी मुझसे, स्नानम कुर्वन्ति स्नान करते हैं। लोग क्या करते हैं, स्नान करते हैं, किसमें, मुझमें, मई यानी मुझमें। वस्त्राणि प्रक्षालयन्ति, वस्त्रों को साफ करते हैं, धोते हैं। वस्त्राणि प्रक्षालयन्ति, वस्त्रों को धोते हैं। तदाच तथा च और मल मूत्रादिकम विसृज्य निवर्तन्ते, और मल मूत्र इत्यादि का विसर्जन भी करते हैं। यानी वो क्या करते हैं, मल मूत्र कपड़े धोते हैं और मलमूत्र भी छोड़कर चले जाते हैं, यानी गंदगी फैलाते हैं वो। तो वस्तुतः इसलिए सर्वः सभी स्वार्थम समीहते, तो सभी जो कार्य हैं वो स्वार्थ में निहित है, स्वार्थ में समाहित है, यानी स्वार्थ के लिए व्यक्ति कुछ भी कर सकता है। इस प्रकार उस जल ने कहा, नदी के जल ने उससे कहा। आगे देखिए, चंचल वृक्षम उपगम्य अपृच्छत, वृक्ष अवदत मानवः अस्माकं छायायां विरमन्ति, अस्माकं फलानि खादन्ति, पुनः कुठारै प्रहृत्य अस्मभ्यं सर्वदा कष्टं ददाति, यत्र कुत्रापि छेदनं कुर्वन्ति, सर्व स्वार्थम समीहते। सभी क्या है? स्वार्थ में समाहित है, सभी स्वार्थ के लिए ऐसा कार्य करते हैं। अब देखो, चंचल है वृक्षम उपगम्य पृच्छत। चंचल जो वो शिकारी था उसने वृक्षम उपगम्य, वृक्ष के पास में, उपगम्य का मतलब होता है पास में, अपृच्छत जाकर के पूछता है कि वृक्ष अवदत, तब वृक्ष कहता है मानव मनुष्य अस्माकम हमारी छायायाम विरमंती, हमारी छाया में बैठता है, ग्रहण करता है, विश्राम करता है। विरमंती का मतलब क्या होता है? विश्राम करता है, विश्राम करना। तो मानव हमारी छाया में विरमंती विश्राम करता है। अस्माकम फलानि खादंती, हमारे फलाने फलों को खादंती खाता है। पुनः और दोबारा कुठारई यानी कुल्हाड़ी से, पुनः यानी फिर भी कुठारई कुल्हाड़ी से प्रहृत्य, प्रहृत्य यानी प्रहार करना, ठीक है ना, प्रहार करना, अस्मभ्यम हमारे को सर्वदा हमेशा कष्टम ददाती कष्ट प्रदान करता है, अर्थात हमें नष्ट करता है या कष्ट प्रदान करता है। तो मनुष्य क्या करता है? हमारी छाया में आराम करता है, विश्राम करता है, हमारे फलों को खाता है और पुनः फिर से कुठारे यानी कुल्हाड़ी से प्रहृत्य प्रहार करके, प्रहृत्य का मतलब क्या होता है? प्रहार, प्रहार अस्मभ्य प्रहार करके अस्मभ्यम हमारे को सर्वदा कष्टम ददाती हमेशा कष्ट प्रदान करता है, दुख देता है। यत्र कुत्रापि छेदनम कुर्वन्ति, और यत्र यानी जब, कुत्रा भी कहीं पर भी, छेदनम कुर्वन्ति, छेदनम का मतलब होता है काटना, छेदनम का मतलब क्या होता है? काटना। कहीं पर भी छेदनम कुर्वन्ति काटता है, सर्व स्वार्थम समीहते, इसलिए सभी जो कार्य हैं वो स्वार्थ के अंदर समाहित हैं, सभी कार्य स्वार्थ के लिए हैं। तो यहीं से हम आज की क्लास समाप्त करते हैं बेटे। कल से हम यहाँ से प्रारंभ करेंगे समीपे से। तो आज की जो कहानी थी, जो एक कथा थी, उसमें हमने जो ज्ञान हमें प्राप्त हुआ है वो यही है कि व्यक्ति को कभी भी बिना विचारे सोचे बिना ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जो कि उसको कष्ट दो। अगर फिर भी ऐसा कार्य हो जाता है तो हमें सावधानी पूर्वक उस कष्ट को, उस आए हुए कष्ट को किस प्रकार से समाधान करना, हमें इस प्रकार विचार करना चाहिए, जो कि आगे आप पढ़ोगे। धन्यवाद बच्चों।